हेलो कैसे हैं आप लोग आई होप यूगाइज आ डूइंग विल और आज की वीडियो के अंदर हम लोग अपना सेकेंड टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं यानि की सेकेंड मेजर टॉपिक अगर आप लोगों को वो आउटलाइन याद हो जो हम लोगों ने सेल बियलजी डिसकस करते वक्त अपने पहले लेक्चर के अंदर बनाई थी कि हम लोग कौन कौन से मेजर टॉपिक या कौन कौन से मेजर चैप्टर्स कवर करने वाले हैं तो उसके अंदर हम लोगों ने जो पहला मेजर टॉपिक डिसकस करना डिसाइड किया था वो था कि ट्रांसपोर्टेशन मौलिकूल का मेंब्रेन के एक्रॉज किस तरीके से होता है उसमें इंवाल्व होने वाले कौन कौन से वाहन होंगे और वाहन यहांपर ट्रांसपोर्टर्स थे चैनल्स थे कैरियर थे उन सारी चीजों के बारे में हम लोग बहुत डिटेल में डिसकस क किया था कि भाई जो दूसरा मेजर टॉपिक हम लोग पढ़ रहे होंगे सेल बियालजी के अंदर वो होने वाला है मेंब्रेन पुटेंशिल कि तरफ बढ़ने वाले हैं और मेंब्रेन पुटेंशिल की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों को कुछ चीजें समझने में आ जानी चाहिए कि ये जो मेंब्रेन का पोटेशियल होता है आखिर ये किस तरीके से जेनरेट होता है या फिर ज्यादा ज्यान नहीं करते हैं टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं इधर देख लो तो यह होने वाला है हमारा सेकेंड मेज़र टॉपिक हमारा क्या है कि आयन चैनल और इलेक्ट्रिकол् परोपरिटी जो मेंब्रेन की क्या क्या होती हैं क्योंकि दूसरा जो मेजर टॉपिक हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं वो मेंब्रेन potential होने वाला है तो सबसे पहले हम लोग यह जान लेते हैं कि जिस membrane के potential को हम discuss करने वाले हैं उसकी electrical properties क्या होती है या फिर जब membrane potential generate होता है तो कौन-कौन से ionic channels काम करते हैं तो मुझे पता है आप लोग तयार हैं तो स्टार्ट कर लेते हैं बिना डिले किये यह सिकेंड टॉपिक को और अगर चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब क्योंकि cell biology के साथ साथ हम लोग signaling भी discuss करने वाले हैं मुझे थोड़ा सा टाइम नहीं मिल पा रहा है जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा हम cell biology के साथ signaling भी discuss करना स्टार्ट कर देंगे जिसमें सबसे पहले हम लोग GPCR discuss करने वाले हैं तो आप लोगों को बहुत आनंद की अनुभूती होने वाली है तो इसलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो वो गंटी है उसको बजा लो और आप लोग ये वीडियो अपने फिंट्स को भी शेयर कर सकते हैं हुआ हुआ पर पारिंग पो इक्जांप्स लाइक सिया नेट गेट एक्सेल गेट बीटी डिबीटी ज्यारे आइसी माज यारे बार्ट पीज डी एंट्रेंस दी यू के एमस्ती एंट्रेंस या फिर आइटी जैम के लिए प्रिपार कर रहे हैं यू के शेयर दीज वीडियो तू देम इस विल और ऐसा क्यों करेंगे दिकर शेयरिंग इस करेंग दो इक तो स्टार्ट कर लेते हैं तो पहला पॉइंट जो हम लोगों को समझ लेना चाहिए मेंब्रेन के बारे में वो यह है कि भाई मेंब्रेन के एक्रोस कुछ चैनल प्रोटीन्स होते हैं और चैनल प्रोटीन्स को तो आप समझ ही गए होंगे जब हम लोग फैसिलिटेटेट डिफ्यूजन डिसकस कर रहे थे तो वहाँ पर हम लोगों ने देखा था कि कुछ मॉल मॉलिक्यूस होते हैं जो कैरियर मीडियेटेट फैसिलिटेटेटेट डिफ्यूजन से ट्रांस्पोर्टेशन में इंवाल्व होते हैं और दूसरे तरीके के मॉलिक्यूस भी होते हैं जो भाई नाव में बैठना यानि की कैरियर पे बैठना पसंद नहीं करते तो वह क्या क तो उसी तरीके से अगर हम लोग देखने की कोशिश करें तो मेंब्रेन के एक्रॉस बहुत सारे चैनल प्रोटीन्स होते हैं जो मेंब्रेन के अंदर हाइड्रो फिलिक पोर्स बना देते हैं मतलब मैं कहने की कोशिश क्या कर रही हूं वो अगर आप लोगों को ऐसे अपने वाले स्टाइल में समझाने की कोशिश करूं तो मैं यह बोल रही हूं कि मान लो ये हमारी plasma membrane है जो मैंने लाल रंग से बनाई है दिख रही है तो ये जो plasma membrane है आप इसको मान लीजे कि भाई ये नदी है और नदी में पानी तो भर-भर के हो गई तो इसमें भर-भर के पानी दी है अब कुछ लोग हैं जिनको इस नदी को cross करना है यानि कि अब मालो वो जो लोग हैं वो है molecules वो है ions वो है solutes तो उन solutes को उन molecules को उन ions को इस plasma membrane नामक नदी को cross करना है तो भाई cross करें कैसे आप लोग मुझे सुझाव दे रहे होगे कि भाई क्या करो कि या तो वो लोग तैर कर चले जाएं या फिर दर नौका का भी तो बंदोबस्त होगा तो उन लोगों को नौका में बिठाओ और भेज दो या फिर कुछ और आप लोगों में से कुछ और लो जिसके हेल्प से कुछ मॉलिक्यूस जो हैं ट्रांसपोर्ट कर जाएंगे तो यह सारी चीजें हम अल्रेडी डिसकस कर चुके हैं वाईल वी गाईज वर डिसकसिंग अबाउ पैसिव मॉव्मेंट या पैसिव ट्रांसपोर्टेशन अफ मॉलिक्यूस तो इप्यू हैं या अभी फिलहाल के लिए यह समझो के भाई इधर लोग इखटा है और इन लोगों को यानी इन मॉलिक्यूस को प्लाज्मा मेंब्रेन नामक नदी के दूसरी साइड जाना है तो इन मैंसे इन लोगों मैंसे कुछ लोग ऐसे हैं जिनको तरना आता है तो वो लोग क्या करेंगे गोता लगाएंगे और नदी में गोते लगाते हुए दूसरी साइड पहुंच जाएंगे तो इनमेंसे ये वाले जो लोग हैं जो मैंने black color से denote कर दिये, represent कर दिये, ये जाएंगे नदी में गोता लगाएंगे और दूसरी side पहुंच जाएंगे इस नदी के, यानि इस plasma membrane के तो इस तरीके के जो molecules होते हैं, ये simple diffusion की help से plasma membrane के दूसरी side गए हैं और ये कौन से molecules से अगर याद हो तो स्टार्टिंग में एक experiment हम लोग विस्कस किये थे जहां पर कि कुछ लोगों ने एक synthetic plasma membrane बनाई थी, एक ऐसी plasma membrane जिसके उपर proteins नहीं थे तो फिर plasma membrane में बचा क्या? सिर्फ lipid तो वो जो plasma membrane थी, वो सिर्फ lipid की bilayer थी, उसमें कोई भी protein के molecules नहीं थे और जब वहां से हम लोगों ने hydrophobic gases को जैसे oxygen, carbon dioxide, carbon monoxide, nitrous oxide इन सारी gases को उस plasma membrane से cross करानी की कोशिश की तो क्या पाया? ये पाया कि भाई वो या तो नदी के इस पार दिखी है या फिर नदी के उस पार दिखी है यानि कि इतनी तेज दोड करके गई है, इतनी तेज स्विम करके गई है, दूसरी side के पता भी नहीं चला तो वो जो molecules होते हैं, यानि hydrophobic gases होती है, वो simple diffusion की help से plasma membrane को cross करती है याद आ रही होंगी ये चीज़ें, नहीं आ रही है, अब कुछ नहीं हो सकता, कते ही कुछ नहीं हो सकता, अगर नहीं आ रही है तो एक बार फिर से री चेक कर लो, और कुछ नहीं कर सकते हैं, we are humans, right तो ये वाला जो पहला procedure चलता है, या फिर पहला process चलता है, ये simple diffusion वाला होता है, कि भाई वो लोग जिनको तेरना आता है, वो एक काम करो, swimming करके दूसरी side चले जाओ तो ये काम कर पाती हैं हमारी hydrophobic gases, O2, CO2, nitrous oxide, carbon monoxide, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, कि जिनने तेरना नहीं आता तो मैं बना रही हूँ अब बिना तेराक लोग, ये क्या बोल दिया, वो लोग जिनने तेरना नहीं आता, वो green रंग वाले हैं, दिख रहे हैं इसमें से green रंग, green molecules, green लोग खड़े हैं और ये जो green लोग हैं, विचारों को तेरना नहीं आता, तो ये क्या करेंगे, ये ढूड़ेंगे, भाई, कोई नाव मिल जाएं, इन मैंसे भी दो category के लोग हो जाते हैं कुछ लोग क्या करेंगे, वो नाव को prefer करेंगे, कि भाई, कोई नाव मिल जाएं, तो हम लोग नदी के दूसरी site पहुँच जाएं ठीक है, तो ऐसे लोग, या ऐसे molecules, या ऐसे solute, जो की नाव से हो करके इस नदी को इस plasma membrane को cross करते हैं वो हमारे carrier-mediated transportation से इस नदी को cross करते हैं, मतलब वो facilitated diffusion का carrier-mediated pathway होता है और उसमें होता क्या है, कि एक side plasma membrane के carrier लगे होते हैं, यानि मान लो इन carrier को कि ये नाव है और इन carrier का दूसरा नाम क्या था, पर्मियेज, तो ये नाव क्या करेगी, कि नाव में कुछ लोग बैठ जाएंगे और वो जो लोग हैं, वो ये नाव उन लोगों को दूसरी side में पहुचा देगी तो अब ये लोग, जो तीन लोग यहाँ पर बैठे थे, वो तीनों लोग इस नदी को cross करके या इस plasma membrane को cross करके दूसरी side पहुच गए लेकिन एक चीज है, ये नाव की एक capacity होती है, कि इतने ही लोगों को नाव एक बार में ले करके जा सकती है तो मान लो इस नाव की जो maximum capacity थी, वो तीन ही थी, तो अगर चौथा गुसने की कोशिश करेगा, तो वो बैठ नहीं पाएगा इसका मतलब ये हुआ कि ये जो carriers होते हैं, यानि facilitated diffusion के अंदर जो पहला तरीका होता है molecules के transportation के लिए यानि carrier mediated pathway या carrier mediated या नाव वाला तरीका इसमें एक point के बाद नाव के अंदर या carrier के अंदर या permease के अंदर saturation होना start हो जाता है और जब saturation होना start हो जाता है तो इस नाव में फिर और molecules और लोग नहीं बैठ सकते तो यह limitation होती है carrier mediated facilitated diffusion वाले तरीके की अब कुछ और लोग भी बचे हैं उनको बना दो ग्रीम से जिनको टैना नहीं आता था लेकिन इस में से कुछ लोग जो थे जो ग्रीन वाले थे वो नाव से उनको नाव पे ट्रस्ट है, नाविक पे ट्रस्ट है, कहीं बीच में हमको गिरा नहीं देगा, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी है, मेरे जैसे जो नहीं बैठेंगे, तो वो लोग क्या करते हैं, जिनको मैंने ग्रीम से, ब्ल्यू कलर से ट्रांस्फॉर्म कर दिया है, ये लोग वो हैं जो नाव वाले तरीके से दूसरी साइट प्लाजमा मेंब्रेन के नहीं जाएंगे, तो अब ये लोग क्या करते हैं, ये इस प्लाजमा मेंब्रेन में एक ब्रिज बना लेते हैं, एक चैनल बना लेते हैं, और इस चैनल से होकर के प्लाजमा मेंब्रेन या यहाँ पर एक चीज देखने मिलती है कि भाई यह जो चैनल बनाया है, यह जो सेतू बनाया है, इसके इधर साइड एक द्वार लग जाता है, यानि गेट बना देते हैं, और अब आप लोगों को एक बास समझ लेनी चाहिए, कि या तो यह चैनल खुला हुआ होगा, यानि जब यह गेट खुला हुआ होगा, तो मॉलिक्यूस इसली इससे प्लाजमा मेंब्रेन के दूसरी साइड जा सकते हैं, तो उस केस में यह चैनल एक्स्टिव स्टेट में होगा, लेकिन जब यह गेट बंद हो जाएगा, तो मॉलिक्यूस यानि की आइन्स जो है, वो इस चैनल को क्रॉस नहीं कर पाएंगे, या इस प्लाजमा मेंब्रेन को अगर ठीक से बोलें, तो प्लाजमा मेंब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएंगे, और जब प्लाजमा मेंब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाएंगे उस state में जब gate बंद होते हैं तो उस state में यह जो channel होता है यह inactive state में होता है तो अम मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश क्या कर रही हूँ यहाँ पर हम लोग इस तीसरे वाले तरीके की बात करने वाले हैं जहाँ पर हम लोग membrane इन पोटेंशल डिसकस करेंगे यानि कि हम लोग चैनल मीडियेटेड फेसिलिटेटेड डिफ्यूजन को ध्यान में रखेंगे ठीक है तो रखो ध्यान में और देखो इधर कि जो आयंस होते हैं क्योंकि मेंब्रेन के अंदर मेंब्रेन पोटेंशल तभी जेनरेट होता है जब आयंस का ट्रांस्पोर्टेशन होता है और हम लोगों ने देखा यहां पर कि स्टिंपल डिफ्यूजन से सिर्फ हाइड्रोफोबिक गैसिस का ट्रांस्पोर्टेशन होगा carrier mediated facilitated diffusions से जो बड़े polar uncharged molecules होते हैं जैसे glucose वो glucose नाओ में बैठ करके जाते हैं तो जो ions का transportation facilitate कराते हैं वो ये channels होते हैं और क्योंकि हम लोग membrane potential discuss करने वाले हैं तो membrane potential के अंदर ions का transportation होता है और वो ions के transportation के बाद ही membrane के अंदर एक potential generate होता है तो अब क्या हुआ इतनी रामायण पहने का motive था क्या इतना रामायण पहने का जो purpose था वो यही था कि यहां पर जो ये channel proteins लिखे हुए हैं ये यही वाले सेतू हैं जो उन molecules ने बनाए हैं या फिर जो ions ने बनाए है plasma membrane को cross करने के लिए और अब आप लोगों को दिख रहा होगा कि यह जो channels हैं यह plasma membrane के अंदर एक तरीके से छेद कर देते हैं तो यह हाइड्रो फिलिक पोर्स बना देते हैं और उन हाइड्रो फिलिक पोर्स से जो चैनल बनता है उससे इन आयंस का transportation regulate होता है या फिर आगे बढ़ता है तो पहला point आप लोगों को समझने में आ गया होगा अब दूसरे point की तरफ बढ़ो और वो क्या बोल रहा है कि animals के अंदर यह जो ionic channels होते हैं यानि यह जो channel proteins होते हैं यह क्या काम करते हैं यह movement regulate करते हैं कौन-कौन से molecules का ions का movement पानी का movement और कुछ छोटे-छोटे polar metabolites का movement को regulate करने का responsibility इन channels को दिया गया है देखना इधर इधर आओ इधर नहीं इधर ही आओ यहां पर यह जो पहला तरीका था यह यह जो पहला वाला तरीका था और simple diffusion के अंदर hydrophobic gases transportation उनका transportation हो रहा था और यह जो दूसरा तरीका था यह दोनों ही तरीके facilitated diffusion के पार्ट होते हैं तो यह मालों यह पहला तरीका है और यह वाला दूसरा तरीका है और ये जो पहला वाला तरीका है यानि carrier-mediated तरीका है इस carrier-mediated तरीके में glucose का transportation जादा regulate होता है लेकिन अगर हम लोग इनकी बात करें जिन्होंने plasma membrane के अंदर छेद कर दिया है तो ये छेद करने के बाद किन-किन molecules के transportation के लिए responsible होते हैं तो ये जो हमारे channels होते हैं ये ions को, पानी को और polar metabolites को transport करते हैं तो दूसरी बात भी समझ में आ गई होगी अब तीसरी बात यहाँ पर जो लिखी हुई है और जो समझ लेनी ज़रूरी है आपको भी और मुझे भी वो क्या है? वो ये है कि ये जो इन और्गनिक ions होते हैं इनका movement जो होता है अब इन और्गनिक ions जो plasma membrane को cross करते हैं वो कौन-कौन से हो सकते हैं? अलड़ी डिसकस कर चुके हैं जा गर के वीडियोज चेक कर लो तो वो जो इन और्गनिक ions होते हैं उनमें sodium, potassium, calcium, chloride के ions आते हैं और हम लोग ये भी डिसकस कर चुके हैं कि अंदर जो cell के जिन ions की concentration जादा होती है as compared to extracellular वाला पार्ट वो ये potassium ions होते हैं और बाकी के जितने भी ions इस बोर्ड पे दिख रहे हैं या फिर जिनका transportation होता होगा वो सारे ions की concentration extracellular side मतलब ये plasma membrane है तो इस cell की extracellular side बाहर की side बाकी सारे ions का concentration जादा होता है as compared to intracellular part जैसे sodium ion जैसे chloride ion जैसे calcium ion सिर्फ potassium ion है जिसका अंदर concentration जादा होता है as compared to extracellular वाला पार्ट तो तीसरा point जो लिखा हुआ है और जो समझ लेना जरूरी है वो यही है कि इन inorganic ions में से जो की transport होते हैं इन channels की help से वो कौन-कौन से है sodium, potassium, calcium, chloride और यह क्या करते हैं यह इस plasma membrane के अंदर electrochemical gradient को generate करते हैं या maintain करके रखते हैं अब यह इतना भारी सा term है क्या यह जानने के लिए जुड़ जाए हमारे साथ कल को membrane potential हम लोग start करने वाले हैं किस तरीके से membrane potential generate होता है उसके अंदर कितनी phase होती है और उन phase के अंदर कौन-कौन से pump, कौन-कौन से channels काम कर रहे होंगे यह सारी चीजें if you guys want to know then do subscribe the channel तो membrane potential हम लोग कल discuss करने वाले हैं जिसके अंदर हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि पहला जो phase होता है जिसको resting membrane potential कहते हैं वो किन transporters की वजह से उनकी activity regulate होती है then हम लोग देखेंगे action potential यानी active stage कैसे generate होती है जिस active state के अंदर या action potential के अंदर membrane depolarized हो जाती है then एक तीसरा phase होता है जिसके अंदर repolarization होता है hyperpolarization होता है तो वो hyperpolarization या depolarization किस तरीके से होता है ये सतारी चीजें हम लोग कल के video के अंदर discuss करने वाले हैं तो if you guys want to know about these things then join me अब देखना इधर ये मैं already बता चुकी हूँ अगला point और वो क्या है कि ये जो channels होते हैं इनके उपर gate लगा दिये जाते हैं और ये जो gate होते हैं अगर gate खुले हैं तो इसका मतलब ये होगा कि channel active state में हैं लेकिन अगर gate बंद हैं तो फिर ये channel inactive state में होगे तो वही लिखा हुआ है अगला point कि ये जो ionic channels होते हैं ये दो form में होते हैं कौन-कौन सी कि भाई या तो ये बंद होंगे ये चैनल का द्वार बंद है और जब द्वार बंद है इस चैनल का तो ये closed confirmation में है इसका मतलब है कि ये inactive state में है और जब inactive state में होगा तो कोई भी आयन, कोई भी पानी, कोई भी polar metabolite इससे cross नहीं कर पाएगा plasma membrane को लेकिन जैसे ही ये channel open होते हैं तो कुछ इस तरीके से open हो जाते हैं और फिर आसानी से gate खुल गया ions का, पानी का, polar metabolites का transportation आगे बढ़ना शुरू हो जाता है तो जब इनके gate खुल जाते हैं, open हो जाते हैं तो ये active state में आ जाते हैं, ठीक है जी, तो इतनी बात समझ में आ गई होगी बहुत गुच्डूम गुच्डूम हो रहा है उपर, हटा लो इस सब को, ये रामायर हटाओ और नीचे वाले point समझलो क्योंकि नीचे वाले point समझ लेना ज़रूरी है क्योंकि इन सारे आइने channels को, हम लोग detail में discuss करने वाले हैं, जैसे हम लोग अने pump discuss किये हैं, जैसे हम लोग अने movement discuss किया है detail के अंदर, वैसे ही, ये सारे, के सारे channels भी हम लोगों को, detail में पहने होएंगे क्योंकि बहुत सारे questions देखने मिलते हैं तो अगर ionic channels की बात करते हैं जो animal cells के अंदर देखने मिलें तो वो चार तरीके के major ionic channels होते हैं जिनमें अगर पहले को देखें तो वो होता है voltage gated channel और ये जो voltage gated channel होता है ये membrane potential के अंदर जो charge होता है यानि जो ions के उपर charge लगा हुआ होता है या फिर membrane के उपर जो charge लगा हुआ होता है उस charge पर इनका mechanism dependent होता है इसके बारे में हम लोग कल membrane potential के अंदर ही discuss करने वाले हैं जब membrane polarized होगी जब membrane depolarized होगी कौन कौन से phases में हमारे voltage gated channels देखने मिलेंगे किस-किस में active होएंगे किस-किस में inactive state में चले जाएंगे दूसरा है ligand gated channel और यह जो ligand gated channel होते हैं जैसा कि नाम ही दर्शा रहा है कि इनको खुलने के लिए और इनको बंद होने के लिए ligand की जरूरत होती है यानि कि इनका जो activation होगा या फिर इनकी जो open confirmation आएगी वो तभी आएगी जब एक specific तरीके का ligand इनके उपर आकर के attach होगा और यहां पर वो जो ligand होगा वही इनके receptor की उस receptor मतलब ताले की चाबी होगा तो दूसरे तरीके के जो channels है जो हम लोग detail में discuss करेंगे वो ligand gated channels हैं और यह जो ligand gated channels हैं इनका activation एक specific ligand की binding पर dependent होता है जैसे बड़ा ही famous था जैसे हम लोगोंने ABC transporter के अंदर ATP driven pump के ABC transporter के अंदर CFTR chloride channel discuss किया था यूँकि वो भी बहुत जादा popular है और popular things need validation तो वैसे ही ligand gated channel के अंदर भी एक बड़ा ही famous channel है acetyl choline dependent sodium channel नया नहीं है already बहुत सारे stuff बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को पता होएंगी लेकिन फिर भी हम लोग discuss करेंगे maybe आप लोगों से कुछ चीज़ छूट रही हों तो हम लोग discuss कर लेंगे then ion channels के अंदर तीसरा जो important channel है वो है nucleotide gated channel और यह जो nucleotide gated channel होता है इसकी activity इसका जो regulation होता है वो कुछ secondary messenger पर dependent होता है जैसे camp cgmp ATP के molecules और finally ultimately एक और तरीके के ionic channels होते हैं जिनको mechanically gated ionic channels बोलते हैं और यह जो ionic channels होते हैं यह काम तभी करते हैं जब इनको mechanical force मिलती है और और mechanical force या तो pressure से या फिर touch करके mechanical means से मिलेगी तो इनका activation इनका regulation mechanical force पर dependent होता है किस तरीके से होता है किस तरीके से यह acetylcholine dependent sodium channel काम करते हैं if you guys want to know about all these things then do subscribe the channel you can share these videos to your friends as well who are preparing for the same exam maybe उन लोगों को कुछ help हो जाए and do not forget to like press the bell icon आप लोग कोई update मिस ना करें right आज के लिए इतना ही रखते हैं कल मिलते हैं और कल हम लोग membrane potential discuss करने वाले हैं तो cell biology का second major topic हम लोग कल discuss करने वाले हैं तो आ जाएगा बाई